सबसे पहले एक बर्तन ले लेंगे और एक गिलास पानी ले लेंगे। गैस ऑन कर लेंगे और फ्लेम हमें स्लो ही रखना है। स्लो फ्लेम पे बनाएँगे ये। एक चम्मच जीरा ले लेंगे। जीरा में पाया जाता है विटामिन सी और विटामिन ओ होता है, जो कि जुकाम, कफ और बलगम की समस्या को दूर करता है। सर्दी जुकाम में असरदार होते हैं, खास तौर पे जुकाम को ये ठीक करता है। ये फंगल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को खत्म करता है और आपको बहुत राहत देने वाला है। फिर मैं यहाँ लूँगी चार लौंग। जिन लोगों को ज़्यादा खांसी की समस्या होती है, ज़्यादा सर्दी होती है, हमेशा होती है, उनको लौंग खाना ही चाहिए। इसमें होती है एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज जो आपके इन्फेक्शन को ख़त्म करती है और शरीर में गर्माहट देती है। इससे आपके जुकाम और कफ की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है। तो मैं यहाँ दो छोटी इलायची ले रही हूँ, इसे ग्राइंड कर लीजिए या इस तरह से कूट के आप डाल दीजिए। ये गले में सूजन, गले में खराश और की समस्या को दूर करता है। तो चलिए डाल देते हैं इसे। फिर हम लेंगे यहाँ पाँच से छह तुलसी के पत्ते। ये घर में अवेलेबल होते ही हैं। इसमें बहुत से आयुर्वेदिक गुण होते हैं जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं, बल्कि आपके स्ट्रेस को भी दूर करता है, सर दर्द को ख़त्म करता है, गले के इन्फेक्शन, सर्दी खांसी में आराम देता है। तो इसे इस तरह से बॉईल होने देते हैं। अब अब मैं लूंगी यहाँ एक अदरक का टुकड़ा। आप सॉल्ट पाउडर भी डाल सकते हैं, उसे इस तरह से कूट लेंगे। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेशन प्रॉपर्टीज होती हैं जो गले में खराश, सूजन और इन्फेक्शन को ख़त्म करते हैं। तो इसे इस तरह से आप डाल दीजिए। आप ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, कूट के डाल सकते हैं या पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं यहाँ हल्दी का टुकड़ा लूंगी। ये फ्रेश अभी मार्केट में बहुत अवेलेबल है, नहीं है तो आप पाउडर भी डाल सकते हैं। इसे इस तरह से कूट के आप इसमें डाल दीजिए। इसमें anti inflammatory, anti bacterial properties है जो आपको इन सबसे बचाएगी और ये आपके गले की खराश और सूजन को भी कम करेगी। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं। तो इस तरह से इसे अच्छी तरह से बॉईल आने दीजिए। अब मैं डालूंगी यहाँ आधा चम्मच सौंफ। ये आपके काढ़े का टेस्ट एनहेंस कर देगा। और फिर डालेंगे थोड़ा सा हम ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर नहीं है तो आप दो तीन कूट कर भी डाल सकते हैं। इसमें होती है एंटीबैक्टीरियल गुण जो आपको कफ और बलगम जैसी समस्याओं से राहत देगा, खास करके छोटे बच्चों में जिनको कफ की ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है तो उसके लिए ये बहुत ही फायदेमंद होगा।
अब मैं यहाँ डालूंगी नमक, जो व्रत में हम यूज करते हैं, हम सेंधा नमक डालेंगे। खांसी जुकाम को ये दूर करता है, गले में दर्द, बदन दर्द से ये आराम देता है, तो थोड़ा सा नमक डाल देंगे। फिर हम डालेंगे जायफल। जायफल स्पेशली बदन दर्द, मसल पेन में रिलीफ देता है, सर्दी जुकाम, गले में सूजन जो होती है उसे दूर करता है। स्पेशली बच्चों के लिए बहुत इफेक्टिव है, क्योंकि जब बच्चे सर्दी खांसी होते हैं सो नहीं पाते हैं, तो थोड़ा सा जायफल घिसने से उन्हें नींद अच्छी आ जाएगी, उनका बॉडी रिलैक्स हो जाएगा और उन्हें तुरंत ही राहत मिलेगी। तो इस तरह से आप कद्दूकस करके डाल दीजिए या आप कूट कर भी डाल सकते हैं इसे। तो अभी इसे अच्छी तरह से हम मिक्स करके बॉईल आने देते हैं। 10 से 15 मिनट लग जाएंगे। जब तक कि ये क्वांटिटी हाफ ना रह जाए तब तक हमें बॉईल करना है। स्लो फ्लेम पे ही इसे पकाना है हमें। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा काढ़ा ऑलमोस्ट बॉईल हो चुका है। तो अब मैं गैस फ्लेम ऑफ करती हूँ और अब हम इसे छान लेते हैं। तो इस तरह से आप छान लीजिए स्ट्रेनर की हेल्प से। ये काढ़ा आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, बट मेरा अगर माने आप तो आप इसे फ्रेश प्रिपेयर करिए और फ्रेश ले लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा रेडी है। इसमें डाल दूंगी मैं 2 चम्मच शहद, या आपकी जितनी क्वांटिटी है आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। तो इस तरह से आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब मैं बताती हूँ आपको कैसे लेना है ये काढ़ा। ये जो काढ़ा है ये बच्चे बूढ़े सब ले सकते हैं। तो जो छोटे बच्चे होते हैं 1 साल के ऊपर वाले, वो ये काढ़ा 1 चम्मच ले लें, दिन में 3 बार ले लें। और जो बड़े होते हैं वो ये 2 चम्मच ले लें दिन में 3 बार। 2 से 3 दिन में ही सर्दी खांसी जुकाम में आपको आराम मिलेगा। ये 4 से 5 दिन के लिए आप रेफ्रिजरेटर में स्टोर करके रख सकते हैं, बट मेरी मानिए तो आप हमेशा फ्रेश बना के ही पीजिए। उसमें आप हनी डालिए और पी जाइए। आपको सच में सर्दी खांसी जुकाम से राहत मिलेगी। गले में जो दर्द होता है, बदन दर्द होता है, उन सब में आपको रिलीफ मिलेगा। तो कैसे लगा फ्रेंड्स आपको ये वाला रेमेडी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और ट्राई भी कीजिए। तो फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे BEAUTY & BRAINS चैनल को। Till then take care, bye bye.